जय हिंद, जय भारत दोस्तों। जिस दिन का आप इंतज़ार कर रहे थे, मैं भी कर रहा था और उसके लिए तैयारी कर रहा था, वो दिन कल से स्टार्ट होने वाला है पाँच सितंबर। तो पाँच सितंबर से हम बहुत ही अच्छा एक प्रयास करने वाले हैं कि यूपीएसआई, एनटीपीसी आप कोई भी तैयारी करो, ठीक है। फोकस आपका किस पे होना चाहिए? सब्जेक्ट पे। अगर आपका सब्जेक्ट अच्छा हो जाएगा तो तैयारी भी अच्छा हो जाएगी। तो कल से जो है टारगेट आपका स्टार्ट हो रहा है। इसके लिए मैं आप लोगों के लिए क्या-क्या प्रोवाइड करने वाला हूँ कल से, ठीक है। मेरा प्रयास रहेगा कल सुबह सात बजे तक आपको टारगेट मिल जाए, क्या-क्या पढ़ना है तो मैं बता देता हूँ। मैं भी जो है ऐसे टारगेट नोट करूँगा, तो डायरी में मैंने नोट कर लिया है पाँच तारीख का क्या टारगेट है, तो आप भी इसको नोट करने का प्रयास करिएगा, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं, आप जैसे मैं बोलूँगा वैसे करिएगा, इफ और बट वहाँ पे शब्द ना यूज करिएगा, जो मैं कहूँगा वो करते जाइएगा, आपको सुधार और अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करें कि हिंदी में क्या पढ़ने वाले हैं। हिंदी और इसका PDF मैं आप लोगों को दूंगा। मान लीजिए आपके पास किताब नहीं है तो इसका PDF मैं दूंगा। तो सबसे पहले हिंदी में नोट कर लिए कि आपको तीन दिनों में क्या पढ़ना है, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार को, इन तीनों का PDF नोट कर लेना भाई। कौन कौन सा दिन आपका, थर्सडे का, फ्राइडे का और सैटरडे का। संडे को क्या होगा इसका ऑब्जेक्टिव का, आप मतलब अगर पहले पढ़ लेते हैं तो पहले, नहीं तो इसको पढ़ने के बाद संडे को जो है ऑब्जेक्टिव का टेस्ट दीजिएगा। क्या संडे को जो है इसका ऑब्जेक्टिव का टेस्ट दीजिएगा। मैं पढ़ने का तरीका बता दूंगा आपको, क्या पढ़ने का तरीका बता दूंगा, ठीक है। तो हिंदी में आपका चैप्टर कौन सा रहना है, मुहावरे व लोकोक्तियां। आप बोलेंगे सर यहाँ से क्यों स्टार्ट हो रहे हैं, तो देखो भाई हमारा जो तरीका रहेगा वो हमारे हिसाब से रहेगा। मैं आसान से आपको कठिन की तरफ ले जाऊंगा, इजी से आपको कठिन की तरफ ले जाऊंगा। क्यों? क्योंकि मुझे कोर्स नहीं सेल करना है। सबसे पहली बात, हमें आपको भय में नहीं डालना है कि मतलब बहुत ये है, ठीक है। हम आपको भय में डाल के कोर्स सेल करने वालों में से नहीं है, हम आपको अपने तरीके से ले जाएंगे और ताकि आप अच्छे से चल सकें, ठीक है। हम आपको पहले ही ये नहीं कहेंगे कि यहाँ पे तुमको जंप करना है यहाँ से डायरेक्ट, ठीक है ना, यहीं से स्लाइटली आपको चलते जाना है। लेकिन मुझे क्या चाहिए, कंटिन्यूटी चाहिए। क्या इस लाइन का खासियत क्या है पता है? कंटिन्यूटी, कंटिन्यूअस आपका लाइन ऊपर की तरफ देखिए बढ़ता जा रहा है, तो आप इस चीज को रखिएगा। तो हमारा पहला क्या रहेगा, मुहावरे एवं लोकोक्तियां। इसका PDF जो है सुबह आपको मिल जाएगा, सात बजे तक PDF इसका मिल जाएगा।
और कैसे इसको पढ़ना है मैं कल इस पे वीडियो बना दूंगा, हिंदी का बता दूंगा कैसे आपको पढ़ना है, ठीक है। अलग-अलग हर सब्जेक्ट का बनाऊंगा कल, आज बता दे रहा हूं कल का टारगेट, इसका PDF मिल जाएगा। तो हिंदी आपका खत्म हो गया। फिर हम आ जाते हैं रीजनिंग में, ठीक है। रीजनिंग में आएंगे तो आप उत्तर प्रदेश पुलिस एग्जाम में फोकस किए होंगे। अगर आपका कोई चीज़ खराब किया होगा बहुत ज़्यादा तो नॉन वर्बल रीजनिंग क्या करता है बच्चा, नॉन वर्बल रीजनिंग अंत तक ध्यान ही नहीं देता है। क्या करता है, नॉन वर्बल रीजनिंग जो है अंत तक ध्यान ही नहीं देता है। वो सोचता है कि बहुत ही आसान टॉपिक है और जब क्वेश्चन आते हैं तो उससे गलत हो जाते हैं। तो हम लोग ऐसा नहीं करने वाले हैं। मैं पहले इंटरेस्ट आपके अंदर पैदा करना चाहता हूं पढ़ने का। तो नॉन वर्बल रीजनिंग में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आपका हॉरिजेंटल और परपेंडिकुलर जो आपका रहता है, मतलब मिरर इमेज, या बोल दीजिए इसको जल प्रतिबिंब बोल सकते हैं। इसको क्या बोल सकते हैं, जल प्रतिबिंब। इसको क्या बोल सकते हैं, मिरर इमेज। तो यहां से लगभग मैं आपको इन तीन दिनों में, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और आपका शनिवार को, कब कब, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार को मैं चाहता हूं कि आप कम से कम 150 प्लस प्रश्न यहां से करें और संडे को कम से कम जो है 50 प्रश्न मैं आपको टेस्ट के रूप में दूं। इसको तो आप क्या करना, बिना स्टॉप वॉच के करना है। इसको क्या करना है, करने का तरीका भी कल मैं बताऊंगा, डेमो दूंगा इस वीडियो का, इसका जो ये मैं 150 प्रश्न दूंगा इसका डेमो भी दूंगा और संडे को जो है 50 क्वेश्चन का टेस्ट भी दूंगा। तब आप इसको स्टॉप वॉच लगा के करना। जब आप इसको स्टॉप वॉच लगा के करोगे कि तो अब आप प्रेशर झेलना सीख जाओगे, देख लेना, ठीक है। तो ये हो गया हिंदी, ये हो गया रीजनिंग। और बाकी ज-, ब-, बहुत लोग कराएंगे आपको 20-30 क्वेश्चन, मिरर इमेज 50 क्वेश्चन करा देंगे, कुछ नहीं होने वाला 50 क्वेश्चन से। प्रैक्टिस इतना कर लो क्वेश्चंस का कि आपका क्वेश्चन देखते ही सॉल्व हो जाए। अब आप सोचोगे सर क्या UPSI में आया था, तो भाई मैं किताब रखा हूँ, ये देख लो, दो आपका 2017 में आया था, 2021 में नहीं आया था। तो ये गारंटी नहीं है कि ना पूछे, तो आपको ये पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और मतलब हर शिफ्ट में लगभग एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो इस वजह से मैं मिरर इमेज कराऊंगा ही कराऊंगा और अच्छे से कराऊंगा, जो चैप्टर कराऊंगा अच्छे से कराऊंगा। फिर अब बच्चे इंतजार में होंगे मूल विधि के, तो हम लोग मूल विधि का कल देखेंगे पहला धारा, ठीक है। मूल विधि का इंट्रोडक्शन देखा जाएगा, परिचय देखा जाएगा और धारा देखा जाएगा एक, सेक्शन देखा जाएगा एक, क्योंकि एक में ही जो है आपके कई सेक्शन है। जो पहला सेक्शन है इसी में आपके कई सेक्शन है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत ज़्यादा आपको नहीं मैं प्रेशर डाल दूंगा कि आप पहले दूसरे एक हफ्ते में ही मैदान छोड़ के भाग जाएं। फिर हम लोग आर्टिकल में यानी कि अनुच्छेद में देखने वाले हैं एक से पांच अनुच्छेद तक मैं दूंगा आपको, जो शीशे के बगल में लगाना है, जो शीशे के बगल में लगाना है, सेक्शन और अनुच्छेद को लगाना है, वो मैं तरीका बता दूंगा। शीशा मैंने भी लगा लिया है, ठीक है, और मेरी छुट्टी भी हो गई है दो दिन का, और इसको मैं एक्सटेंड कर लूँगा, जो भी अपना मतलब बिना सैलरी वाला या जैसे भी रहेगा, ठीक है, क्योंकि नौकरी के साथ इस चीज़ को और बैकअप के लिए मैंने रुपया भी अपना इकट्ठा कर लिया था, पहले से ही इकट्ठा कर लिया था, मतलब उधार पहले ही दे रखा था जब ट्रेनिंग में था तभी, तो उन लोगों से मैंने उधार भी मांग लिया है कि मुझे अगले महीने सैलरी नहीं आएगी मेरी, ठीक है, तो मैं दो तीन महीने चार महीने काम करना चाहता हूँ, ठीक है, लगातार। तो आप लोग मेरी मेहनत को सफल ज़रूर बनाइएगा, ठीक है। चलिए पढ़िएगा, मतलब मेरे कहने का मतलब यही है, पढ़िएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं हम पॉलिटी पे, तो अनुच्छेद एक से पाँच, इसमें अनुच्छेद चार जो है आपका निरसित है, तो इससे मतलब नहीं है। तो हम कौन कौन सा अनुच्छेद, एक, दो, तीन और पाँच, इसको लगाएंगे किसके बगल में, शीशा के बगल में, जो दर्पण मैंने बताया था कि कैसे अनुच्छेद का एकदम धारा, धारा का धारा याद हो जाएगा और अनुच्छेद का अनुच्छेद याद आ जाएगा। और पॉलिटी, पॉलिटी में क्या पढ़ने वाले हैं, पॉलिटी में मैं अब बता दूं आपको। पॉलिटी में आपका मैं हैंड रिटन नोट बन के तैयार है, कल इसको आपको प्रोवाइड कर दूंगा, लगभग लगभग मान के चलो दस बजे तक। मेरे पास आ तो गया है, लेकिन वो पता नहीं क्यों लिंक भी उसका आ रहा है, तो मैं नहीं चाहता हूँ उसका लिंक रहे, तो मैंने उस बच्चे को बोला है आप फिर से इसको स्कैन करके मुझे भेजिएगा, तो ये लगभग नौ दस बजे तक मिल जाएगा, ठीक है। और चैप्टर का नाम क्या है, भारत का संवैधानिक विकास, और इसका मैं वीडियो भी बना के दूंगा आपको। ये जो है मैं आ, आपको भारत का संवैधानिक विकास का जो है वीडियो भी बना के दूंगा, ठीक है। भारत का संवैधानिक विकास का वीडियो भी आप लोगों को मैं बना के दूंगा। इसमें लगभग 25 पेज हैं, लिखा हुआ जो हैंड रिटन नोट है 25 पेज हैं, तो इसको पढ़ शुरुआत में ही बहुत कठिन है, तो इसको पढ़ने में थोड़ा समय लगेगा और इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा आपका, ठीक है। आप इस डाउट को नहीं रखना। और इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मैं कराऊंगा जो UPSI में प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकते हैं। तो आपको पॉलिटी का बुक लेने का ज़रूरत नहीं है, मूल विधि का बुक लेने का ज़रूरत नहीं है। अब बारी आ जाती है हमारा मैथ का। तो बहुत से बच्चों ने बोला है कि सर मैथ बेसिक से रखिएगा, तो आप पेशेंस बना के रखना, बस देखो हड़बड़ी मत बचाना, एक हफ्ता मतलब इस हफ्ता और एक अगला हफ्ता पेशेंस बना के रखना। इस हफ्ते मैं जोड़ पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। अब कहेंगे सर हमारा इतना उम्र हो गया जोड़, भाई एनटीपीसी का जो साइको टेस्ट का एग्जाम होता है ना, मैं बताऊं इस तरह से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, बता रहा हूं एग्जाम्पल के लिए। जैसे मान लिया इसमें लिख दिया, ठीक है, इस तरह से ऐसे मतलब लंबा सा लिख देता है, मतलब 25-30 शब्द रहते हैं और ऐसे आपके 30 क्वेश्चन रहते हैं, 1 से 30 तक, 8 से 10 मिनट में, 10 मिनट मेरे ख्याल से रहता है, 10 मिनट में 30 क्वेश्चन करने रहते हैं। कितने क्वेश्चन करने रहते हैं? 10 मिनट में 30 क्वेश्चन। क्या करना रहता है, इनमें विषम संख्या को जोड़ना रहता है। जैसे देखो क्या करना रहता है, तीन एक चार सात ग्यारह पाँच सोलह एक सत्रह तीन उन्नीस सात छब्बीस पाँच इकतीस, मतलब बहुत ही फास्ट स्पीड की जरूरत होती है। तो स्पीड लाने के लिए आपका देखो क्वेश्चन तो एग्जाम में आता है, लेकिन जैसे ही कैलकुलेटिव होता है तो आप जोड़ घटाना गुणा भाग में फंस जाते हो। तो जो पहला हफ्ता होना चाहिए बच्चों का तैयारी का, वो होना चाहिए आपका जोड़ घटाना गुणा भाग सिंप्लीफिकेशन, जितना ज्यादा आप कर सको। तो मैं आपको 2 दिनों का टारगेट दे रहा हूं जोड़ का। तो जोड़ जब मैं मैथ का वीडियो बनाऊंगा तो बता दूंगा आपको। देखो पहले दिन आपको क्या करना है, कल क्या करना है, जो इन क्वेश्चन को दूंगा मैं नॉर्मल वे में आप जोड़िएगा, ठीक है, नॉर्मल तरीके से जोड़िएगा, लेकिन कम से कम समय का प्रयास करिएगा। लेकिन जब अगले दिन आपको जोड़ना रहेगा, आप स्टॉप वॉच लगा के सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। क्या, जब परसों इन्हीं क्वेश्चन को करेंगे, स्टॉप वॉच लगा के करेंगे और देखेंगे कितने क्वेश्चन में कम से कम में आपका एरर आ रहा है। तो ये हो गया कल का टारगेट। Telegram Group बता दें, UPSI Aditya Singh, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, चैनल के कम्युनिटी में भी आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है, चैनल के कम्युनिटी में भी आपको लिंक मिल जाएगा। और ये हमारा Telegram Group है, लगभग 14,000 बच्चे ऐड हो चुके हैं इस ग्रुप में, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग स्टार्ट करेंगे। इन सभी का PDF कल सुबह आपको मिल जाएगा। बस जो संवैधानिक विकास है उसी का PDF आपको 9-10 बजे मिलेगा, नहीं तो बाकी सबका PDF जो है आपको मैं सुबह 6 बजे तक प्रोवाइड कर दूंगा। तो जय हिंद, जय भारत। और बता, बताऊंगा भी, ऐसा नहीं है कि मैंने टारगेट दे दिया मेरा काम खत्म। भाई ये करना रहता तब तो मैं इसको नौकरी के साथ भी कर लेता, इतना ही करना रहता। भाई मैं आपके साथ लगूंगा, ठीक है, मैं आपके साथ लगूंगा, वीडियो बना के दूंगा मैथ का, रीजनिंग का, पॉलिटी का और मूल विधि का, एकदम तैयार करूंगा आपको, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगा अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। आप चैनल को भले ही ना शेयर करें, लेकिन अपने ऊपर फोकस करिएगा, क्योंकि जितना होना था, ठीक है। कुछ लोग जो बोल रहे हैं छोटा चैनल है, तो इस पचास हजार सब्सक्राइबर जो हैं उन्हीं लोगों को अपना दम दिखाना है कि हम भले ही पचास हजार सब्सक्राइबर वाले चैनल से जुड़े हैं, लेकिन मेहनत करके वहाँ बड़े लोगों से ज़्यादा यहाँ से सिलेक्शन लेके दिखाएंगे, ठीक है। बहुत भले ही भीड़ ना बढ़े, लेकिन आप ही लोग को हमारा जो है इज्जत बचाना है, इस बात को जान लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए खत्म करते हैं। Thank you.